नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, हम हल कर रहे थे कक्षा छः के लिए हिंदी विकास मंच के द्वारा उपलब्ध करवाई गई इस अभ्यास पुस्तिका का। इस अभ्यास पुस्तिका को आप हिंदी विकास मंच की वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हिंदी विकास मंच की वेबसाइट का एड्रेस आप यहाँ पर देख सकते हैं www.internationalhindiolympiad.in। मैंने इस पीडीएफ को वहीं से डाउनलोड किया है, आप भी इसे वहाँ पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। इसके कुल पंद्रह चैप्टर्स का अभ्यास हम पिछले भाग एक और भाग दो में कर चुके हैं। कक्षा छः की अभ्यास पुस्तिका का ये तीसरा भाग है। आइए बचे हुए जो चैप्टर्स हैं उनको हम इस अभ्यास पुस्तिका के माध्यम से हल कर लेते हैं। यहाँ पर आप वाक्य से संबंधित प्रश्नों को देख सकते हैं। वाक्य सार्थक समूह है, तो वाक्य किससे मिलकर बनता है? वाक्य शब्दों का सार्थक समूह होता है। वर्णों की सहायता से शब्द बनते हैं और शब्दों से हमारे वाक्य बनते हैं। ये हमारी मूलभूत रचना प्रक्रिया है किसी भी भाषा के निर्माण की। सबसे छोटी ध्वनि हमारी वर्ण होती है। वर्ण से हमारे शब्द बनते हैं, शब्दों से हमारे वाक्य बनते हैं और वाक्यों की सहायता से हमारी भाषा बनती है जिसमें हम बातचीत करते हैं। वाक्य के अंग होते हैं। जब हम किसी वाक्य का निर्माण करते हैं तो वाक्य के मुख्य रूप से दो अंग होते हैं। एक हमारा उद्देश्य होता है और दूसरा हमारा विधेय होता है। उद्देश्य वह होता है जिसके बारे में वाक्य में बातचीत होती है और जो बातचीत होती है उसको हम क्या कहते हैं? विधेय कहते हैं। सब्जेक्ट और प्रेडिकेट्स भी आप इसे कह सकते हैं। इंग्लिश ग्रामर भी आप पढ़ते हैं तो वहाँ से भी साथ साथ तुलना कर सकते हैं। निम्न में से आज्ञावाचक वाक्य है, तो आज्ञावाचक वाक्य क्या होता है? जिसमें हम किसी कार्य को करने की आज्ञा देते हैं। यदि अब वर्षा न हुई तो फसलें नष्ट हो जाएंगी, तो यहाँ पर तो आज्ञा नहीं दी जा रही है। ईश्वर तुम्हें सदैव खुश रखें, तो यहाँ पर क्या है? इच्छा की जा रही है। पक्षियों को दाना डाल देना, तो यहाँ पर आज्ञा दी जा रही है, ऑर्डर दिया जा रहा है, आदेश दिया जा रहा है कि पक्षियों को दाना डाल देना। उद्देश्य के अंतर्गत होता है, तो अभी हम बात कर रहे थे उद्देश्य के अंतर्गत क्या होता है? कर्ता और कर्ता के विशेषण आते हैं। जो कर्ता होता है काम को करने वाला होता है, जिसके बारे में बातचीत होती है और उसकी विशेषता बताने वाले शब्दों को मिलाकर हम क्या कहते हैं? उद्देश्य कहते हैं। विधेय में होता है और विधेय के अंदर क्या होता है? कर्ता को छोड़कर जो बच जाता है, क्रिया के कर्म और विशेषण, तो कर्ता को छोड़कर क्रिया के कर्म और विशेषण जो आएंगे उसे हम क्या कहेंगे? विधेय। वाक्य में प्रयुक्त शब्द कहलाते हैं। तो वाक्य में जब हम शब्दों को प्रयोग कर देते हैं तो उनको एक नई पहचान मिल जाती है, व्याकरण के नियम में उनको बांध दिया जाता है और उनको हम क्या कहते हैं? पद कहते हैं।
उद्देश्य को और खाली स्थान दिया गया है भी कहा जाता है। तो उद्देश्य को हम कर्ता भी कह देते हैं, क्योंकि उद्देश्य के बारे में बातचीत होती है, क्रिया को करने वाला जो कर्ता होता है और उसका जो विशेषण होता है उसी से मिलकर क्या बनता है, उद्देश्य। निम्न में से मिश्र वाक्य का उदाहरण है। तो रचना के आधार पर वाक्य के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं और अर्थ के आधार पर वाक्य के मुख्य रूप से आठ भेद होते हैं। तो मिश्र वाक्य में क्या होता है? मिश्र वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य होता है, प्रधान उपवाक्य होता है और एक हमारा आश्रित उपवाक्य होता है। प्रधान उपवाक्य स्वतंत्र होता है और आश्रित उपवाक्य उसके ऊपर निर्भर रहता है। सुमन आई और देर तक रुकी रही, तो ये हमारा संयुक्त वाक्य है। जो दूसरों की मदद करते हैं उन्हें सब चाहते हैं, तो यहाँ पर देखो एक वाक्य दूसरे के ऊपर निर्भर है। जो दूसरों की मदद करते हैं उन्हें सब चाहते हैं, तो उन्हें सब चाहते हैं ये हमारा प्रधान उपवाक्य है, और जो दूसरों की मदद करते हैं ये हमारा आश्रित उपवाक्य है। तो यहाँ पर यही विकल्प हमारा क्या हो जाएगा, सही। मिश्र वाक्य का उदाहरण क्या है, दूसरा। अब तो तारे भी निकल आए हैं, तो ये हमारा क्या है, सरल वाक्य। रचना के आधार पर वाक्य के भेद होते हैं, तो रचना के आधार पर वाक्य के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं, तो दो ही आधार पर हम वाक्यों का वर्गीकरण करते हैं। अर्थ के आधार पर हमारे वाक्य के मुख्य रूप से आठ भेद होते हैं। वाह कितना सुंदर बगीचा है, वाक्य उदाहरण है। यहाँ पर आप देख सकते हैं विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा है और इसी कारण से ये क्या है, विस्मयवाचक वाक्य। शायद आज वर्षा हो, वाक्य उदाहरण है। तो यहाँ पर क्या है, संदेह है कि वर्षा हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, तो ये क्या है, संदेहवाचक वाक्य। सूरज पूर्व में निकलता है, वाक्य उदाहरण है। तो सूरज पूर्व में निकलता है तो ये हमारा सरल वाक्य है। यहाँ पर एक ही वाक्य है और एक ही क्रिया है और एक ही बात को कहा गया है। दो वाक्य होते हैं तो वहाँ पर संयुक्त वाक्य हो जाता है और दो वाक्यों में एक प्रधान और दूसरा आश्रित होता है तो वो हमारा मिश्र वाक्य बन जाता है। तालाब में कमल खिले हैं, वाक्य उदाहरण है। तो तालाब में कमल खिले हैं, तो यहाँ पर साधारण सी जानकारी दी गई है, कोई आज्ञा की बात नहीं हो रही, ना ही कोई प्रश्न पूछा जा रहा है। दूसरा विकल्प सही है। यह डाकखाना कब खुलता है, तो यहाँ पर सवाल पूछा जा रहा है, तो जहाँ पर सवाल पूछा जाएगा वहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक वाक्य। तो वाक्य से संबंधित ये कुल पंद्रह प्रश्न यहाँ पर दिए गए थे। बाकी अभ्यास आप किसी भी व्याकरण की पुस्तक से कर सकते हैं। हिंदी विकास मंच के द्वारा संकल्प नामक पुस्तक भी आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। इससे संबंधित एक व्हाट्सएप नंबर है, उस पर जाकर आप इसे ऑनलाइन घर पर मंगा सकते हैं और बाकी अभ्यास कर सकते हैं। आइए अगला टॉपिक देख लेते हैं। आगे आप विराम चिन्ह से संबंधित प्रश्नों को देख सकते हैं। ये किस प्रश्न का उत्तर है? वाक्य में प्रयुक्त विराम चिन्ह होगा। यह किस प्रश्न का उत्तर है? तो यहाँ पर विराम चिन्ह नहीं लगाया गया है। कौन सा सही विराम चिन्ह आप यहाँ वाक्य में लगा सकते हैं? तो यह किस, यानी कि सवाल पूछा जा रहा है, किस प्रश्न का उत्तर है? तो यहाँ पर हम कौन सा विराम चिन्ह लगा सकते हैं? प्रश्नवाचक। अंत में क्या लगाएंगे हम? प्रश्नवाचक। तो सवाल को थोड़ा स्पष्ट करके पूछना चाहिए था कि इस वाक्य में कौन से विराम चिन्ह को प्रयोग किया जाएगा।
तो प्रयुक्त विराम चिन्ह होगा तो कौन सा किया जाएगा, यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य, यानी कि प्रश्न सूचक हम यहाँ पर चिन्ह का प्रयोग करेंगे। मसूरी, मनाली और शिमला पहाड़ी स्थल हैं। वाक्य के अंत में प्रयुक्त चिन्ह होगा तो कौन सा चिन्ह हम लगाएंगे? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाक्य पूरा हो गया है और पूरा हो गया है तो पूर्ण विराम चिन्ह। मैंने उससे पूछा आपने क्या क्या देखा, वाक्य में प्रयुक्त हुए विराम चिन्ह है। तो मैंने उससे पूछा आपने क्या क्या देखा, मैंने उससे पूछा आपने क्या क्या देखा, वाक्य में प्रयुक्त हुए विराम चिन्ह है। तो वाक्य में आप देख सकते हैं क्या क्या के बीच में यहाँ पर ये जो निशान बना हुआ है, चिन्ह बना हुआ है, जिसे हम डैश भी कह सकते हैं, hindi में हम इसे योजक कहते हैं, और साथ में यहाँ पर पूर्ण विराम चिन्ह आप देख सकते हैं। तो पहले योजक का प्रयोग किया गया है और बाद में पूर्ण विराम का, तो तीसरा विकल्प सही है। मनीष बाजार गया, रोहन घर से सामान लाया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बीच में एक चिन्ह लगा है और ये क्या है आपका अर्ध विराम चिन्ह। जब हम एक बिंदु लगाते हैं और नीचे छोटा सा कोमा लगाते हैं तो ये हमारा क्या होता है, अर्ध विराम चिन्ह। ये वाक्य के पूरा नहीं होने पर, आधे वाक्य के बाद कुछ और कहना चाहते हैं तो आधे समय के लिए रुकने के लिए हम क्या लगाते हैं, अर्ध विराम चिन्ह। और बहुत कम समय के लिए अगर हम विराम लेना चाहते हैं, रुकना चाहते हैं तो क्या लगाते हैं, अल्प विराम चिन्ह। विराम चिन्ह के भेद होते हैं, तो विराम चिन्ह के मुख्य रूप से बारह भेद होते हैं और यहाँ पर आप टाइपिंग एरर देख सकते हैं, यहाँ पर भी बारह लिखा है, यहाँ पर भी बारह लिखा है, यहाँ पर दस लिखा है, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि बारह भेद होते हैं। पांचवा विकल्प सही है। तो टाइपिंग एरर है, इसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। माता पिता भगवान के समान होते हैं, वाक्य में प्रयुक्त विराम चिन्ह है। तो यहाँ पर माता और पिता के बीच में आप देख सकते हैं, अभी हम बात कर रहे थे इस तरह के चिन्ह को हम क्या कहते हैं, योजक, जोड़ने का काम करते हैं, दो शब्दों को जोड़ने का काम करते हैं और ये क्या होते हैं, योजक चिन्ह। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, वाक्य में प्रयुक्त विराम चिन्ह है। तो डॉक्टर को आप देखो यहाँ पर छोटा करके लिखा गया है डॉक्टर को, और यहाँ पर ये गोल जो बिंदु बनाया गया है, पूरा गोला बनाया गया है, इसे हम क्या कहते हैं, छोटा करने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं किसी शब्द को, और ये हमारा होता है लाघव चिन्ह। किसी शब्द को संक्षिप्त रूप में लिखने के लिए इस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो अभी हम बात कर रहे थे और ये विराम चिन्ह ऐसे लिखा जाता है, डॉक्टर के पीछे हमने लगाया था, और इसे हम क्या कहते हैं, लाघव। हर्ष व्यक्त करने के लिए प्रयुक्त होता है। हर्ष क्या होता है, खुशी, और बहुत ज़्यादा खुशी व्यक्त करने के लिए हम क्या करते हैं, विस्मय सूचक चिन्ह लगाते हैं, पीछे विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। निर्देश देने के लिए प्रयुक्त होता है, तो जब हम किसी को निर्देश देते हैं तो क्या होता है, निर्देशक चिन्ह। क्या होता है, निर्देशक चिन्ह। किसी के कथन को ज्यों का त्यों लिखने के लिए प्रयुक्त होता है। तो अगर किसी ने कोई बात कही है, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू ने कोई बात कही है, महात्मा गांधी जी ने कोई बात कही है, और उनकी बात को अगर हम बिल्कुल वैसे के वैसा लिखना चाहते हैं बिना किसी परिवर्तन के, तो हम दोहरा उद्धरण चिन्ह लगाते हैं, दो कोमा में हम इस तरह से उनकी बात को लिखते हैं।
चारू गाना सुना रही थी, वाक्य के अंत में प्रयुक्त होगा। तो चारू गाना सुना रही थी, बात पूरी हो गई है और पूरी हो गई तो हम किसका प्रयोग करेंगे? पूर्ण विराम चिन्ह का। कुछ देर रुकने के लिए प्रयुक्त होता है तो थोड़े समय के लिए हम रुकते हैं तो क्या होता है? अल्प विराम। थोड़े समय से ज़्यादा रुकते हैं, आधे समय के लिए रुकते हैं तो अर्ध विराम, और जब बात पूरी हो जाती है तो हम क्या लगाते हैं? पूर्ण विराम। धीरे धीरे चलो, धीरे धीरे में प्रयुक्त चिन्ह है तो आप समझ ही गए होंगे, बीच में योजक चिन्ह जोड़ने का काम कर रहा है तो दूसरा विकल्प सही है। अल्प विराम से अधिक और पूर्ण विराम से कम रुकना हो, बीच में रुकना हो तो हम किसका प्रयोग करते हैं? अर्ध विराम। अल्प होता है एक कोमा छोटा सा और पूर्ण होता है इस तरह से, और इसके बीच में रुकना है तो हम इस अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग करेंगे। तो विराम चिन्ह से संबंधित कुल यहाँ पर पंद्रह प्रश्नों का आपने अभ्यास किया। आइए आगे देख लेते हैं। यहाँ पर आप मुहावरे और लोकोक्तियों से संबंधित प्रश्नों को देख सकते हैं। अकल का दुश्मन मुहावरे का अर्थ है, तो अकल का दुश्मन कौन होता है? मूर्ख व्यक्ति होता है, तो तीसरा विकल्प सही है। अधूरे ज्ञान वाला अधिक उछलता है, तो जिसके पास पूरा ज्ञान होता है वो बहुत शांत रहता है, सबकी बातें ध्यान से सुनता और समझता है, और जिसके पास कम ज्ञान होता है वो उसको दिखाना चाहता है तो ज़्यादा उछलता है, यानी कि अधजल गगरी छलकत चाय, ये हमारी क्या है? लोकोक्ति है। घी के दिए जलाना, तो जब हम घी के दिए जलाते हैं यानी बहुत खुशी मनाते हैं तो खुशियाँ मनाना, दिवाली मनाना ये सही नहीं होगा। घी के दिए जलाना यानी खुशियाँ मनाना, दिवाली मनाना नहीं होगा। कभी-कभी हम सोच सकते हैं कि दिवाली में हम घी के दिए जलाते हैं, लेकिन वो त्यौहार की खुशी में हम मनाते हैं, तो यहाँ पर इसका अर्थ क्या होगा? खुशियाँ मनाना। अंगूठा दिखाना, तो अंगूठा हम किसी को दिखाएंगे यानी कि हम क्या करेंगे, हम साफ मना कर देंगे कि भाई हम तुम्हारा कोई भी काम नहीं करने वाले। फूला नहीं समाना, जब हम फूले नहीं समाते तो क्या होते हैं? बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं। जब हम बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं तो फूले नहीं समाते, बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। हाथ मलना मुहावरे का अर्थ है, तो हाथ मलना यानी कि पछताना। जब हमारे हाथ में कुछ नहीं आता तो हम हाथ मलते हैं, पछताते हैं। मूर्ख लोगों में थोड़ा विद्वान, तो थोड़ा सा बुद्धिमान व्यक्ति, अगर बहुत सारे मूर्ख व्यक्ति हैं और बीच में थोड़ा सा बुद्धिमान है तो हम क्या कहेंगे? अंधों में काना राजा, कि सभी तो क्या है, अंधे हैं, और जो जिसके पास एक आंख है वही बुद्धिमान कहलाएगा। बलशाली की जीत होना, तो बलशाली की जीत होना यानी कि जिसकी लाठी होगी उसी की भैंस होगी, तो जो बलशाली होगा वही जीत जाएगा। टोपी उछालना, तो टोपी उछालने का अर्थ क्या होता है? अपमानित करना। अगर हम किसी की टोपी उछालते हैं, टोपी मान सम्मान का, पगड़ी जो होती है मान सम्मान का प्रतीक होती है, तो यानी कि हम किसी को अपमानित करना चाहते हैं तो हम किस मुहावरे का प्रयोग करेंगे? टोपी उछालना। पानी पानी होना, तो जब पानी पानी होने का अर्थ क्या होता है? लज्जित होना, शर्मिंदगी उठाना, शर्मिंदा होना। भाग जाना के लिए हम क्या करेंगे? बहुत ही आसान है, नौ दो ग्यारह होना यानी कि भाग जाना। धोखेबाज मित्र के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे? आस्तीन का सांप। आस्तीन क्या होती है? गोद। जब कोई गोद में ही सांप लेकर बैठा है यानी कि इतना हमारे पास है और वो हमारा मित्र है, यानी कि धोखेबाज मित्र है। दूर की वस्तु सदा अच्छी लगती है, तो दूर के जो ढोल होते हैं वो बहुत ही सुहावने लगते हैं, लेकिन जब हम पास जाते हैं तो हमारे कान फट सकते हैं।
गांठ बांध लेना मुहावरे का अर्थ है, तो कभी-कभी हम कहते हैं ना कि गांठ बांध ली है मैंने, आगे से मैं ये काम नहीं करूंगा, यानी कि हम क्या करेंगे, याद रखना, किसी सबक को याद रखना। मोहित ने बहुत मेहनत करके अपना डॉक्टर बनने का सपना पूरा कर लिया। तो बहुत मेहनत करके, बहुत मेहनत करना यानी कि एडी चोटी का जोर लगाना, बहुत ज़्यादा मेहनत करना। तो इस तरीके से आप किसी भी पाठ्य पुस्तक से, अभ्यास पुस्तिका से मुहावरे और लोकोक्तियों का अभ्यास कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ जाते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है और यहाँ से संबंधित प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। यहाँ पर आप सप्ताह के सात दिनों के नाम देख सकते हैं। सप्ताह का पहला दिन हिंदी में क्या होता है, रविवार होता है, और अंतिम दिन क्या होता है, शनिवार। हमें लगता है सोमवार, सोमवार हमारा वर्किंग डे होता है, तो हमें लगता है मंडे यानी सोमवार पहला दिन है, ऐसा नहीं है, रविवार हमारा पहला दिन माना जाएगा। और यहाँ पर आप एक से लेकर सौ तक गिनती देख सकते हैं, हिंदी में कैसे लिखा जाता है सही मात्राओं के साथ, तो इसका आप ज़रूर अभ्यास करेंगे। और साथ में आप देख सकते हैं देसी महीनों के नाम यहाँ पर दिए गए हैं और हिंदी में जो देसी महीनों के नाम हैं वो बिल्कुल अलग हैं, जनवरी फरवरी से बिल्कुल अलग हैं और इनको हम आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग नहीं करते हैं, तो हमें इनके लिए थोड़ा सा अभ्यास करना पड़ेगा, इनको याद करना थोड़ा सा अभ्यास मांगता है, बिना अभ्यास के हम इनको याद नहीं कर पाएंगे। चैत्र का जो महीना होता है वो अप्रैल माह में आता है और ये पहला महीना माना जाता है। बैसाख हमारा दूसरा होता है और इसी तरीके से आप देख सकते हैं। और अंत में बारहवां जो महीना होता है वो फागुन होता है, जो कि हमारा मार्च में आता है। होली फागुन के महीने में मनाई जाती है। तो इनका आप अभ्यास कर लेंगे, यहाँ से आपके दो या तीन प्रश्न बन जाते हैं। आइए आगे बढ़ जाते हैं। आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी संस्कृति मेरी विरासत, और हिंदी विकास मंच के द्वारा यहाँ से इस टॉपिक से कम से कम दो सवाल पूछे जाते हैं। हम सभी को अपनी संस्कृति के बारे में, अपनी विरासत के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पर ऐसे सवाल हैं जो जीके से संबंधित है, सामान्य जानकारी से संबंधित है। एक बार आप इनका अभ्यास करेंगे तो अच्छे से आप यहाँ से कोई भी प्रश्न हल कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन से दो त्यौहार श्रावण मास में मनाए जाते हैं? तो श्रावण का जो महीना होता है अगस्त में आता है और अगस्त में आप समझ ही गए होंगे जन्माष्टमी और रक्षाबंधन मनाया जाता है। दीपावली हमारी अक्टूबर के महीने में आती है, कार्तिक के महीने में। पंजाब का प्रसिद्ध त्यौहार कौन सा है? तो पंजाब का प्रसिद्ध त्यौहार क्या होता है? बैसाखी होता है। महाभारत में अर्जुन के पुत्र का नाम तो आप समझ गए होंगे अभिमन्यु है। घटोत्कच कौन थे? भीम के पुत्र थे। और अंगद हमारे महाभारत में नहीं आते हैं, रामायण में आते हैं। इनमें कौन सा राजस्थान में स्थित नहीं है? जयपुर राजस्थान की राजधानी है, जोधपुर भी राजस्थान में आता है, द्वारका राजस्थान में नहीं आता। हिंदू धर्म की मान्यता अनुसार ज्ञान की देवी कौन होती है? सरस्वती को हम मानते हैं, उनकी पूजा भी करते हैं। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है, ये आपको पता होना चाहिए। वैसे क्रिकेट बहुत ही पॉपुलर खेल हम कह सकते हैं, प्रसिद्ध खेल कह सकते हैं, लेकिन राष्ट्रीय खेल की बात करें तो ये क्या है? हॉकी। इनमें से सबसे लंबी नदी है तो ब्रह्मपुत्र सबसे लंबी नदी है। भगवान कृष्ण का जन्म किस स्थान पर हुआ था? मथुरा में हुआ था। देवकी और वसुदेव उनके माता पिता थे। श्री राम ने कितने वर्षों के लिए वनवास पाया? चौदह वर्षों के लिए। महाभारत की रचना किसने की है? वेद व्यास ने की है। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है।
कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण सूर्य मंदिर है और बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं, जीके के क्वेश्चन में आता है, ओडिशा में। चंडीगढ़ कितने राज्यों की राजधानी है? दो राज्यों की, पंजाब और हरियाणा दोनों की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। स्वर्ण मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आप सभी जानते हैं स्वर्ण मंदिर अमृतसर में है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था। गांधी जयंती किस माह में मनाई जाती है? दो अक्टूबर को हम मनाते हैं। तो अक्टूबर हिंदी में क्या होता है? अक्टूबर। कोलकाता किस नदी के किनारे पर स्थित है? हुगली नदी के किनारे पर स्थित है। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। रामचरितमानस की रचयिता कौन है? तुलसीदास है। भक्त प्रहलाद किसका पुत्र था? हिरण्यकश्यप का पुत्र था। पहला विकल्प सही है। कुंभ का मेला कितने वर्ष के बाद लगता है? ये मेला बहुत ही प्रसिद्ध है और ये बारह वर्ष के बाद लगता है। वंदे मातरम गीत किसने लिखा है? तो हमारा जो राष्ट्रीय गीत है वो वंदे मातरम है और ये बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने लिखा है। भारत के तिरंगे में अशोक चक्र में कितनी तिलियां होती हैं? चौबीस होती हैं। तो आप देख सकते हैं सारे सवाल जीके से संबंधित है, सामान्य जानकारी से संबंधित है। पंचतंत्र नामक कहानी संग्रह किसके द्वारा लिखा गया है? तो बचपन से अभी तक आप पंचतंत्र की कहानियां पढ़ते हुए आ रहे हैं, बहुत ही प्रसिद्ध कहानियां हैं और विष्णु शर्मा इसके क्या हैं? लेखक हैं। भारत के प्रथम राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो राष्ट्रपति का नाम पूछा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और अगर यहाँ पर प्रधानमंत्री का नाम पूछा जाता तो जवाहरलाल नेहरू। बाल दिवस कब मनाया जाता है? आप सभी जानते हैं चौदह नवंबर को मनाया जाता है। भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश है? केंद्र शासित को हम यूनियन टेरिटरी भी कह सकते हैं। ये फिलहाल कितनी है? नौ है। पाँच सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ये अध्यापकों के लिए होता है, शिक्षक दिवस होता है। भारत के कितने राष्ट्रीय पर्व हैं? तो भारत में वैसे तो बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते हैं, लेकिन राष्ट्रीय पर्व नेशनल फेस्टिवल कितने हैं? तीन। एक हमारा स्वतंत्रता दिवस है, एक हमारा रिपब्लिक डे है, छब्बीस जनवरी भी आप कह सकते हैं, और एक हमारा क्या है? गांधी जयंती। गणतंत्र दिवस भारत का क्या है? तो अभी हम बात कर रहे थे तीन हमारे राष्ट्रीय त्यौहार होते हैं, तो ये हमारा क्या है? राष्ट्रीय त्यौहार। भारत का राष्ट्रीय गीत है, तो भारत का जो राष्ट्रीय गीत पूछा है, गान नहीं पूछा, गान हमारा जन गण मन है और गीत क्या है? वंदे मातरम। लौह पुरुष की उपाधि किसे दी गई थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल को दी गई थी। हॉकी का जादूगर हम किसे मानते हैं? मेजर ध्यानचंद को मानते हैं। राजा दशरथ की सबसे बड़ी पुत्र वधु, पुत्र वधु क्या होती है? पुत्र की पत्नी। तो उनके सबसे बड़े बेटे राम थे और राम की पत्नी क्या थी? सीता। लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला थी और कौशल्या उनकी पत्नी थी, यानी कि राम की माता थी। स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही अच्छा सवाल है और बहुत ही आसान है और बहुत ही महत्वपूर्ण है और हम सभी को याद रखना चाहिए कि पंद्रह अगस्त को हमारा भारत आज़ाद हुआ था, तो तीसरा विकल्प सही है। जन गण मन राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर हैं। और यहाँ से आप देख सकते हैं परीक्षा में कम से कम दो प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं, तो एक बार आप अभ्यास कर लीजिए, ज़्यादा मुश्किल सवाल नहीं है। एक बार आप पढ़ लेते हैं तो भी आप इनको अच्छे से याद कर सकते हैं।
आज की इस वीडियो में बस इतना ही। कुल तीन भाग में हमने इस पूरी अभ्यास पुस्तिका का अभ्यास किया है। कुल यहाँ पर 20 पाठ आप देख सकते थे, 20 टॉपिक यहाँ पर दिए गए थे, जो कि लगभग सारे के सारे टॉपिक कवर कर लिए गए हैं। अगर इस अभ्यास पुस्तिका को आप ध्यान से पढ़ लेते हैं, सभी प्रश्नों का अभ्यास कर लेते हैं और थोड़ा सा किसी भी व्याकरण की पुस्तक से सारी परिभाषाएँ पढ़ लेते हैं, तो कोई भी सवाल आपका hindi olympiad की परीक्षा में छूटेगा नहीं। तो आशा करती हूँ आप अभ्यास कर रहे होंगे और साथ में इस परीक्षा के लिए अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर अभ्यास करते रहिए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।